तो किसी विवश्था के कारण वहार रहना पड़ा हो तो काहे की विवश्था भाईया कल को तो तुम यह भी कहोगे की विवश्था वस हमने किसी का वध कर दिया है प्रन्तू उसका दोश प्रमानित तो नहीं हुआ जब तक दोश का प्रमान नहों दंड देना न्याय नहीं ह तुम नगरवालों की यही दुरबलता है हर बात में न्याय और अन्याय की दुहाई दोगे हर दोश का प्रमान मंगोगे अरे भागवान ने प्राणी को बुद्धी काहे को दिये उसका प्रयोक करने के लिए ही ना तो साधारन बुद्धी का प्रश्ण यह है जिसके साथ रा प्रश्ण कोन है वेकिन वो दोशी है इसकी साक्षी किसने दी उसके लिए साख्षी के अवशकता ही कहा है यह तो अंधे को भी दिखाई देता है रभू जिस प्रजा के लिए राजा अपना सब कुछ बलिदान कर देता है क्या वो प्रजा इतनी क्रतग्न और पाशान हरदय हो सकती है क्या राजा का ही प्रजा के लिए उत्तरदाहित्व है प्रजा के लिए राजा के प्रति शद्धा या आधर का कोई विधान नहीं राम दन्द तो स्वयंद तुम अपने आख को दे रहे हो इससे अधिक दन्द मैं और क्या दूंगा मैं तो विधिना का ये खेल देख रहा हूं कि किस प्रकार एक माह मानो उस पाप का दन भोगता है जो पाप उसने किया ही ये जो तुम सीदा को निसाहाई कह रहे हो उससे पता चलता है कि तुमने मेरी पुत्री को पैचाना ही नहीं राम मेरी पुत्री निसाहाई नहीं है उसका सहायक है उसका धर्म और जिस तरी की रक्षा उसका धर्म करता है वो कभी निसाहाई और निर्बल नहीं रह सकती झाँ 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 झाल